सच्चा हीरा के सच्चा हीरा अहीं एक विद्यार्थी मीत्रो सरस्मजानी एक वाड़ता करवा मावी छे के सच्चा हीरा अड़ले के दिक्राओ पुत्र केवा हो आजो ये खुबत सरस्मजानी एंदे केवा गुणों हो आजो ये एवी केक एक महत्व पुर्ण वाद करवा मावेली चोवा मड़े छे तो ये वाड़तानी माहीती आपने पेला जानी है अन्य पछी आगर पाटनी सरुवात करिये तो प्रस्तुत कहानी में व्यक्ती के ग्नान के साथ साथ उसके कर्म को भी महत्व दिया गया के वाड़तानी अंदर व्यक्ती नी अंदर एला ग्नान नी साथे साथे इना कर्म केवा चे केवा कर्म करवा दोई एने पन महत्वा आपवा मावेली तो अच्छा ग्नान अच्छी बात है लेकिन वहां आत्रण में नहीं है तो निर्थक है कि सारू ग्नान छे अपने वात करें कि विक्ति पासे गणू बदू ग्नान होई, पन जो एक ग्नान surplus ना करें घ्नान अच्छी और क्पना माटे नकाम बने छे इस बात को रोचक तरीक से प्रिस्तुत गे कि ए वात ने खुबध रस पुरुवगरी ते अहीं आपने निरुपवा मा आवे लिछे तो विद्याती मित्रों आपने पाटनी सरुवात करिये कि सुरिय अस्त हो रहा था पकसी चाह चाहते हुए अपने अपने निड की ओर जा रहे थे कि सुरिय अस्त हो रहे आथमी रही हो तो दिवस पुरो थोवानी तैयार इमा आतो अने पकसी चाह चाहते कि अवाज करता करता पोत पोता ना निड नीड ले माड़ो नीड ले सूताई माड़ो पक्सी आवाज करता करता पोता ना माडा तरब जय रहिया हता क्या रहे तो कि जारे सुरिय चे आथी में रहियो तो अस्तर रहियो तो क्यारे पक्सी आवाज करता करता पोता ना माडा नी तरब जय रहिया हता गाम की कुछ स्त्रिया पानी लेने के लिए खड़े लेकर कुईये की ओर चल पड़ी गामनी किटलिक महिला श्त्रियो पानी लेवा माटे खड़ा अटले माटला ले अने कुवा नी तरप जाई पानी भरे गामनी के लिक स्त्रियो शे ए पोतानी घर पाची चाली जाई चे परेंटू उनमें से चार कुये की पक्की जगत पर बेटकर आपस में इतर उधर की बाते करते हैं परेंट जे पानी भरवा स्त्रियों गए थी यहां थी केटलेक्स त्रियों तो परिपाजी पोतानी घरे पानी भरी अने चाली जाईचे परेंटू इम आथी चार स्त्रियों गए वीचे के जे पक्की जगत पकी जगत जे कुवानी आज़ी बाज़ी बाज़ी पाको बनावेलो ओटों छे त्यां बेसी अने एक एक इधर उधर लगा आम तेम वातों करती हती बात चे ते करते करते बात बेटों पर जा पहुंचे ले श्त्रियों छे वात करता करता एमनी वात छे पोत पताना दिकरा ओपर बेटा ओपर छे ने पहुंचे छे उन में से एक स्त्रिकी उम्र सबसे बड़ी लग रहे थे तेमा थे चास्त्री वो थे एमा थे एक स्त्री नी उम्र छे एक सावती मोटी लागती है ते एक स्त्री सावती मोटी हो एक चारे मा थे एवो लागतों आतों वह कहाने लगी भगवान सबको मेरे बेटे जिसा बेटा देया ले इस त्रिश्म केवा लागी कि भगवान बदाने मारे जेवो दिकरो चे येवो दिकरो आपे मेरा बेटा तो लाखो में मारो दिकरो तो लाखो मां एक चे उसका कंट बहुत मदूर कंट ले गड़ू कि एनो आवाज जए ए खुबज मीठों चे मधूर चे ये पेले जिए सवती मोटी स्तरी लागते ये पोताना दिकरानू वर्णन करे चे वहां बहुत अच्छा गाते इस खुबच सुन्दर मजानों गाये एना आवाज मिठो चे आड़ा खुबच सुन्दर गीतों गाये सके चे उसके गीत को सुनकर कोयल और मेना भी चूप हो जाते कि एवा बदा मिठा औने मधुर गीतों गाये चे के एनों अवाज सांपड़ी अने कोयल अने मेना जेवा पक्सी हो छे एपन चूप थाई जाची एपन बोलता नथी लोग बड़े चाव से उसका गीच हो अने लोगों खुबत पसंद करे चाव समलबेना गीतने पसंद करे अने सांपड़ता हो छे जे चार स््त्रियों एक कुवाना पका ओटा आओ पबेटी अने वातो करती है ती ये मारे साओ थी मोटी स्त्रिये पोताना दिकराना दिकराना वर्णन करे अ食べ करे अने मारा दिकराना आवाज खुब ज मधूर छे अने जे खुबर सुनदर गीतो गाई छे गीतों गाई छे तेरे कोयल मेना जेवा पक्सी ओपन चूप थाई जाई छे ओने लोको ओपन खुब देना गीतने पसंद करे छे अने सांपडे छे जो विद्यादेमी तो या चित्रनी अंदर जी आपड़ा वाद करी ए मुझे बाग कूओ छे पक्की जगत पक्की जगत लाई जे पाको ओटो छे एना अपने सुन के वाई पक्की जगत क्या मातलाले एना पाणी बरवावी ती चार स्त्रियों मा आचारे स्त्रियों छे पाती सुनकर दुसरी स्त्रि का मन हुआ कि वहाँ भी अपने बेटे की प्रसंसा करूँ उसने पहली स्त्रियों से कहा मेरे बेटे की बराबरी कोई नहीं कर सकता बिजी स्त्रियों पोटाना दिकराना वकान सुन करिया कि मारा दिकरानी बराबरी कोई करी सके नहीं वहाँ बहुत ही सकती साली और बहादूर कि ते खुबच बहादूर अने सकती साली छे वहाँ बड़े बहादूरों को भी पचार देता है कि खुबच मोटा मोटा बहादूरों छे यह इमने पन यह पचार दिया छे यह वो सकत दोटेगं के आंग चैनल्य करों पतंदाने सब्सक्राइद याट युग क्या जिसी है जैरे को स Ambassador । भीम साते के ये आजना युग नो ते भीम छे के तेवो सकती साड़ी छे के ये नी बराबरी कोई करी सकतू ना थे हन्या मोटा मोटा बहादूरों छे मंदे पच्छाड दिया छे यहां सब सुनकर तीसरी औरत भला केसे चूपरीथे के पेले बेज त्री ओए पोट पोटाना दिकराओना वाखाण कई दा तो वह त्री जी शत्री छे ये कही रीते सांथ बेशी सके वहां बोल उठी मेरा बेटा साकसद ब्रुहस्पति का आउतारे तो मारो दिकरो दो साकसद ब्रुहस्पति ब्रुहस्पति आले चे देवताओना गुरु यहना भगवान जे देवताओ छे यहना गुरु यहना भगवान व्रुहसपतिन आउता अचे उहां जो कुछ पढ़ता है एकदम याद कले तै कि झेसकाई वाची आचे एने एक वार माज याद रही जाईचे 30-33 फोता न दिकरेना वकर्ण की रहे कि मारो दिकरो जेसकाई वाची आचे पढ़ता है जो कोच पढ़ता है छे कई वाच याच चे ए तेमने एक वारमाज याद रही जाई छे एसा लगता है मानो उसके कंठ में सरस्वती का निवास एव माने के जाने एना गड़ामा एना मा छाने सरस्वती नो निवास वो सरस्वती साक्साद रहता होई एव आपनने लागया छे जो सवती मोटी स्थ्रिये पोताना दिकरानी प्रसेंसा सूं करीती के एमनो आवाज मदूर छे औने ते खुबर सारू गाय सके छे बिजा दिक प्रिदी स्थ्री है पोताना दिकराना वकान सूं करा, कि ते जेकाई वाचे चे ब्रुलयस्पति नो अवतार छे औने जेकाई वाचे चे एनने एक दम एक वारमा याद रही जाई चे कि जाने एना मा साक्साद सरस्वती मिराजमानु होई आपनने लागया छे आम त्रणे स्त्री होये पोत पोताना दिक्रावना वखान करी हवे आपने चोती स्त्री सुन करी चे यह आपने अभ्यास करी है तीनों ओरतों की बाते सुन कर चोती स्त्री चूप चाप बेठी रही त्रणे स्त्री होय चे पोत पोता ना दिख्राव ना वखान करिया ये सांपड़ी पन चोति स्त्री कहाए बोली नहीं अपने बेटे के बारे में कोच नहो कहा है उसने लगे ते मने पोताना दिक्राव विस से कहीं कहियो ने जिस पैली त्रणे स्त्री ओब है पोताना दिक्राव ना कैक वकान करे कैक प्रसंसा करिया पणा चोथी स्त्री छे एमने कोई पन प्रकार ना पोता ना दिकर्याना वखान करिया नहीं प्रचंसा करी नहीं पहली ने उसे टोकते हुए का पेली ये आजे काई पुछे दिक स्त्री पोता ना दिकर्याना वखान नथी करिया ए स्त्री ने टोकता कही हो क्यो बहन तुम क्यो चूपो क्यें बहन तु क्यें चूप छो तुम भी तो अपने बेटे के बारे में कोछ बताओ कि तमें पन तमारा दिकरावी से अमने काईएक जणाओ चैसा माटे पेली तरणी स्त्री हो पोताना दिकरावना काईएक वखाण कही दा चैसा चोथी स्त्री छे एक काईएक बोली नई लग्षेर स्वती मोटी पेली स्त्री हो ती ए स्त्री है एमने वखाण करता कही हो एने तोकता कही हो क्यें बेन तूपन काईएक बोल तरो दिकरोपन के वो छे जोतिस्त्री ने बड़े सर्ज वाव से का ने अपने बेटे की क्या प्रसंसाँ पूताने वात करता का यो सर्ज वाव से लाइ थी कि उम्हारा दिकरानी सुँ प्रसंसा करू वहान ना तो गंधर्व सा गायक है ना तो एक गंधर्व जेवा महान गायक छे न भीम सा बलवान भीम जेवा बढ़वान पान न थी कि नहीं बुर्योस्पती सा बुद्धीमान के नती ते बुर्योस्पति जेवो बुद्धीमान के एक कोई पन के जे तने स्त्रिवे पोत पुताना दिक्रावना वखान के रहता के साथी मोटी स्त्री नो पुत्र गाया का तो पची बीजी स्त्री नो पुत्र बढ़वान तो सक्ति साडी तो त्रीजी स्त्री नो पुत्र ब्रुष्पति जव बुधी मान पन नथी तो हवे यह काई वोए तो वखान करी सकूपा यह काई छिये नहीं पन अकिकत विद्याते मित्रो चोथी स्त्री पोताना पुत्र ने वखान काई रितना कर छे यह हवे आपड़ा आवता वीडियो मान जो स्वाई आपड़ा पाठा काविये छिये विद्याते मित्रो चेटलो अपड़ा पाठ समझे इना आदार है ओंवर्थ निम्न लिखीत प्रस्णों के उत्तर लिखिये पहलो प्रिश्ण चे सुरियास्त के समय गाव की कोछ स्त्रिया क्या करने चल पड़ी सुरियास्त पछी गामनी केटलिक स्त्रियों यह सुं करवा गए हाते है बीजो कुई एक चारो और बनी जुची भूमी को क्या कहते है कि कुवा नी आजू बजुन मजे पाकू बना वेलू है एने सुं केवाई यह केवानू छे है ट्रीजयू, डेउताओ के गुरू कोने, डेउताओन गुरू कोन छे, यह केवानूँ छे चोथु, दुसरी स्त्रीने अपने बेटे को क्या बताया, के बीजिस्त्री है, पोताना पुत्रा ने, के पोताना दिकरा ने, के वो बतावयो, एनि वात करी छे पांच मुँ तिस्त्री स्त्री का बेटा किसका आवता है कि त्रीजिस्त्री नों दिकरो छे एक सेनों आवतार छे एनी वात आप अहीं करवानी छे तो आविद्यालती मिद्रों पांच ये पांच प्रश्णों ना जवाब सारा अक्सर है आपड़े होमवर्क मा लखवा ना छे